तो दोस्तों आज हमने तैयार करी है जी immunity booster tea. जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको पता है पूरे देश में कोरोना कितना भयंकर तरह से फैल रहा है और दोस्तों सर्दी जुकाम होना, सर दर्द होना, गले में दर्द, खराश दोस्तों आमतौर पर सभी को हो जा रहा है। तो दोस्तों जो हमने चाय बनाई है इससे आपको इससे बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी ये आप सबके लिए। तो चलिए दोस्तों इसको आज बनाते हैं। और मैं हूं पंकज दोस्तों और आपका स्वागत है Pankaj Kitchen में। दोस्तों चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों इसमें हम देखिए दो हमने इसमें खड़े मसाले जो होते हैं यूज़ करें हैं। देखिए यह है दालचीनी और इसका हमने पाउडर बनाकर रख लिया है। ये देख सकते हैं आप, दालचीनी इस तरह टुकड़ों में आती है, इसका हमने पाउडर बना लेना है। साथ में लिए हमने काली मिर्च। तो देखिए दोनों ही बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद ये औषधि हैं। तो दोस्तों आयुर्वेद में ये दोनों औषधियों के रूप में यूज़ करी जाती हैं। आप इसको केवल खड़े मसालों की तरह देखते होंगे, लेकिन बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होती है हम सबके लिए। तो चलिए इसको शुरू करते हैं हम चाय बनाना। देखिए सबसे पहले हमने एक कप पानी ले लिया है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक। आप इसमें इलायची का भी यूज कर सकते हैं, हम केवल इसमें अदरक डाल रहे हैं। और अदरक के फ़ायदे आपको पता ही है, सर्दियों में अदरक कितने फ़ायदे करता है हमको। अगर सर दर्द हो रहा है आपके, आपको खांसी है, खराश है, तो अदरक क्योंकि गर्म होता है दोस्तों इसकी तासीर, तो काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है ये अदरक। अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आप अदरक को इसमें स्किप कर सकते हैं, केवल इन दो मसालों को आपको यूज़ करना है। तो ये अच्छे से इसमें उबाल आने दीजिए, जिससे अदरक का जो सारा फ्लेवर है इसमें अच्छे से मिल जाए। अब इसमें दोस्तों आप डाल दीजिए चाय पत्ती। और चाय पत्ती आप जिस तरीके से यूज करते हैं कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। इसमें अच्छे से आने दीजिए फिर से उबाल। देखिए कितना अच्छे से इसमें उबाल आ रहा है। तो देख सकते हैं उबाल हमारा बहुत ही अच्छे से आ चुका है। अब इसमें हम डाल लेते हैं जी चीनी। और दोस्तों चीनी को आप स्किप भी कर सकते हैं, अगर आप शुगर के पेशेंट हैं तो चीनी आप स्किप भी कर सकते हैं। और क्योंकि दोस्तों इसमें हम दालचीनी का यूज़ कर रहे हैं और दालचीनी में हल्की सी मिठास होती है, उससे इसमें अच्छी सी मिठास आ जाएगी एक हल्की हल्की। तो आप देखिए चीनी का यूज़ अगर आप, मैं पहले ही बताया शुगर के पेशेंट, तो इसको बिल्कुल आप स्किप कर सकते हैं। तो देख, देख सकते हैं फिर से इसमें अच्छे से उबाल आया है। देखिए चाय को हमने बहुत ही अच्छे से खौला लेना है, तब इसका रंग भी आता है। अब दोस्तों हम इसमें डालेंगे जी दालचीनी। इसी समय इसमें दालचीनी डाल लेनी है। देखिए ज़्यादा नहीं डालनी है, केवल एक, देखिए हमने आधी छोटी चम्मच इसमें दालचीनी का यूज़ करा है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में चाय बनानी है तब दोस्तों आप ज़्यादा यूज कर सकते हैं। इसके बाद इसमें इसी वक्त इसमें डाल देंगे काली मिर्च। अब दोस्तों दालचीनी और काली मिर्च बहुत ही ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होती है आपके शरीर के लिए। देखिए दालचीनी को तो आयुर्वेद में औषधि के रूप में दोस्तों इसका यूज़ होता आया है।
तो दोस्तों दालचीनी के फ़ायदे बहुत से होते हैं। एक तो ये मेटाबॉलिज्म आपको बेहतर करता है आपके शरीर का, दूसरा दोस्तों ये आपके वजन को नियंत्रित रखता है। और दोस्तों औषधि के रूप में जैसे मैंने आपको बताया ये यूज़ होता रहा है और इसको ये खांसी ठीक करने में, भूख बढ़ाने में और सिर दर्द में भी ये आराम करता है। और कोलेस्ट्रॉल के लिए भी दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद है ये दालचीनी। और दोस्तों अगर आपको बीपी की प्रॉब्लम रहती है तो बीपी भी आपका ये कंट्रोल रखती है। तो देख सकते हैं कितने फ़ायदे हैं दोस्तों दालचीनी के। इसलिए आप इसको, अगर दोस्तों आप इसका काढ़ा नहीं पी सकते हैं तो आप इसको सुबह शाम चाय में यूज करके पी सकते हैं, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। और दूसरी चीज़ दोस्तों काली मिर्च, काली मिर्च के भी दोस्तों उतने ही फ़ायदे हैं। जैसे कि आपको पता होगा सर्दी खांसी में काली मिर्च बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। वजन कम करने में दोस्तों कोलेस्ट्रॉल के लिए काली मिर्च बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और दोस्तों अगर आपके गले में खराश हो रही है, आपको सर्दी जुकाम है हल्का, तो kali mirch ki chai अगर आप पीते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा बनेगा और राहत आपको तुरंत मिल जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा सा उबाल आ चुका है और सारे फ़ायदे हमने आपको बता दिए हैं काली मिर्च और दालचीनी के। तो इस तरीके से अगर आप इस चाय को पीते हैं इस समय और अपने जितने भी सदस्य हैं उनको पिलाते हैं दोस्तों घर में, तो बहुत ही ज़्यादा उनको आराम मिलेगा सर दर्द में, खांसी में, सर्दी जुकाम में दोस्तों, क्योंकि आमतौर पे सर दर्द बहुत ज़्यादा इस समय हो रहा है, खांसी हो जा रही है और गले में खराश हो रहा है, तो उसको डर लग रहा है कि कोरोना तो हमको नहीं हो गई है। तो दोस्तों इससे आपको आराम मिल सकता है तुरंत अगर आप इसको यूज़ करते हैं डेली। तो सुबह शाम इसको आप सबको पिला सकते हैं दोस्तों, अपने घर में जो बुजुर्ग हैं उनको पिला सकते हैं, उससे दोस्तों इसको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा उनको मिलने वाला है। तो नुकसान कोई नहीं है दोस्तों इसको डाल के, केवल आपको फ़ायदे ही फ़ायदे इसके मिलेंगे। तो देख सकते हैं आप बनकर तैयार हो चुकी है दोस्तों हमारी दालचीनी और काली मिर्च की immunity booster tea. और देखिए कलर भी इसका कितना अच्छा सा आया दोस्तों और बनकर तैयार है दोस्तों। इस तरीके से आप सर्व कर लीजिए इसको और आसानी से सुबह शाम जब भी आप चाय पीते हैं इन दोनों का यूज़ करके आप इसमें आप पी सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दोस्तों को शेयर भी जरूर करिएगा और हमारे चैनल Pankaj Kitchen को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में बहुत ही जल्द अपने चैनल Pankaj Kitchen में।